हमारे साथ संघ विचारक और राज्यसभा सांसद Rakesh Sinha, उनसे बात करते हैं। सर, आखिरकार छह अगस्त से सुप्रीम कोर्ट रोजाना राम मंदिर मसले की सुनवाई करेगा।
देखिए, मध्यस्थता का विफल होना स्वाभाविक था, क्योंकि पिछले तीन दशकों से जो लड़ाई चल रही थी, एक तरफ तर्क और तथ्य था जिसे विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के द्वारा प्रस्तुत किया जाता था, दूसरी तरफ अखबार के कतरन जो मार्क्सवादी इतिहासकारों के थे और कुतर्क था। तो ये कुतर्क कतरन कुतर्क एक तरफ, तथ्य और तर्क दूसरी तरफ था। जहाँ तक सर्वोच्च न्यायालय का डे टू डे हियरिंग का फैसले का सवाल है, हम उसका स्वागत करते हैं, ये अभिनंदनीय है। लंबे समय से धर्म संसद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, विश्व हिंदू परिषद की मांग रही है कि यह फैसला डे टू डे हियरिंग के आधार पर दिया जाए। जो तथ्य और तर्क हमारे पास है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो रिपोर्ट हमारे पास है, उसके आधार पर हमें पूरा विश्वास है, अपेक्षा है और आशा है कि निर्णय मंदिर के पक्ष में होगा।
सर, जो मध्यस्थता कमेटी बनाया गया था, इसका मतलब वो नाकाम रहा। मध्यस्थता से अब लगता नहीं कि इसका निदान निकलने वाला है।
देखिए, यह मध्यस्थता के प्रयास चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री थे तब भी हुआ था और विफल हुआ था। मैंने कहा कि एक तरफ तथ्य और तर्क दिए जाते हैं, दूसरी तरफ अखबार के कतरन और कुतर्क दिए जाते हैं, तो इन दोनों में कभी मेल हो नहीं सकता है। तर्क और कुतर्क के बीच मेल नहीं हो सकता है, तथ्य और कतरन के बीच में मेल नहीं हो सकता है। तो मुझे लगता है कि अब सर्वोच्च न्यायालय ने जो फैसला किया है वो फैसला अभिनंदनीय है और डे टू डे हियरिंग के आधार पर भगवान राम के मंदिर के निर्माण का रास्ता प्रशस्त होगा।
सर, तो क्या उम्मीद करें कि जो भी फैसला सुप्रीम कोर्ट का आता है वो दोनों धर्मों को, समुदायों को वो स्वीकार्य होगा?
देखिए, न्यायालय का जो फैसला आएगा वो तथ्य के आधार पर होगा और हमें पूरी उम्मीद है यह फैसला मंदिर के पक्ष में ही होगा। दूसरा फैसला पक्ष में नहीं होने का कोई कारण नहीं है। ये सवाल अकारण पूछे जा रहे हैं, क्योंकि तथ्य और तर्क हमारे पास है, इतिहास हमारे पास है, विरासत हमारे पास है, जनभावना हमारे साथ है।
शुक्रिया हमसे बात करें। तो साफ तौर पे Rakesh Sinha जो कि संघ विचारक है, वो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा वो राम मंदिर के हक में ही आएगा। कैमरामैन मसान सिंह के साथ मनीष कुमार, न्यूज़ चौबीस दिल्ली।